हेलो स्टूडेंट्स वेलकम बेक टू कॉंपिटिशन रूफ चैनल और स्टूडेंट्स जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग कक्षा आठ के साथ पार्थों का अध्यन इस चैनल पर कर चुके हैं आज हम कक्षा आठ का आठवा पार्थों का अपना यह सबसे कठिन समय रही यह क्या है विध्यार्थ्यों यह कवीता है जिसके जो रचेता हैं जो कवयत्री weighed जी है जो जाद्वानीजी जादवानी जी, जो बहुती फेमस कवित्री रही है, मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ इवर, जया जादवानी, याद रखना आप लोगों को इसका, कुछि कभी कवित्री से और कभी उसका नाम पूछ लिया जाद सकता है, तो जया जादवानी जी जो है, इसकी लेखी का है इसे पहले विद्यार्थियों जो है मैं आप लोगों को कवीता और कहानी दोनों का दियन करवा चुकी हूं तो आए जादा लेटना करते हुए हम प्रारम कर लेते हैं कवीता का तो कवीता का नाम है यह सबसे कठीन समय नहीं है तो सबसे पहले तो आप लोगों को कठीन का अर्थ यहां पर पता होना चाहिए कठीन का अर्थ क्या होता है मुश्किल ठीक है इस कवीता के मैं शब्द अर्थ पहले नहीं बता रही हूं क्योंकि बहुत जादा यहां पर शब्द नहीं है जया जादवानी जैनी बहुती सरल शब्दों में यह कवीता लिखी है कि जो इनों ने एक आशावाधी द्रिष्टिकों इस कविता में अपना दर्शाया है, कि उनोंने बताया है इस कविता में कि वैक्ति को कभी भी निराष नहीं होना चाहिए या फिर यह जो समय है यह निराष होने का नहीं है, बल्कि यह बहुत सारे प्रयतwn करके, प्रियत्र मतलब अपना मेहनत करके अपने लक्षे की और अपने मंजिल की और बढ़ने का ये समय है तो ये सबसे कठीन समय नहीं है कौन सा सबसे कठीन समय नहीं है इस समय इसके बारे में यहाँ पर कजितरी बताएंगी कि कौन सा समय सबसे पहले तो बात आती है कि यह है सबसे कठीन समय नहीं है कौन से समय की यहां पर बात हो रही है और कौन सा समय मुश्किल नहीं है तो मैं आपको इसका शोट में बता देती हूँ लेखिका ने यहां पर बताया है जब वेक्ति निराश हो जाता है जैसे आप लोग भी अपने जीवन में कभी कभी आप लोगों को बोरियत लगती होगी पढ़ने जब आप पढ़ते होंगे तो लगता होगा कभी ये हैं हमारे लिए थोड़ा कठिन हैं लेकिन जो हमारी कवियत्री है जया जादवानी जी ये इस समय को कठिन नहीं मानती है क्यों कठिन नहीं मानती है ये समय को यही हम इस कविता में पढ़ेंगे उन्होंने बहुत सारे उधारन दिये बहुत सारे तरक दिये कि ये समय कठिन क्यों नहीं हैं तो हम उन तरकों को यहां पर देखेंगे तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक चित्र दिखाऊंगे यह आप लोगों को चित्र दिख रहा होगा जो अपनी NCRT में दिया हुआ है यहां पर यहको ने एक छोटी चिडिया है जिसके मुँव में क्या है एक तिनका है यहाँ पर एक शब्द आया है तिनका बच्चों आपने कख्षा कवीता पढ़ियोगी एक तिनका ठीक है तो तिनका क्या होता है छोटी सी गhash का एक टुकडा होता है जिस से जो है चिडिया अपना घुसला बनाती है तो यहाँ पर ये देखो छोटा एक आपको दिख रही होगी चिडिया जिसके मुह में क्या है एक तिनका है और इस तिनके से वो क्या बनाती है अपना गुसला बनाती है चलिए पढ़ लेते हैं नहीं यह सबसे कठीन समय नहीं है अभी भी दबा है चिडिया की चोंच में तिनका और वह उड़ने की तैयारी में है अभी भी ज़र्ती हुई पत्ती यह सबसे कठीन समय नहीं है देखे पहले हम इनी पंक्तियों का अर्थ देख लेते हैं नहीं यह सबसे कठीन समय नहीं है रेक्ति जब निराश हो जाता है तो उस समय को जया जादवानी जी बता रही हैं ये सबसे कठिन समय नहीं है यानि कि ये मुश्किल समय नहीं है क्योंकि अभी भी दबा है चिडिया की चोंच में तिनका क्योंकि अभी भी जो चिडिया है उसकी मूह में क्या है घास का एक छो क्वारी में हैं और क्या है वह उस घोसला बनाने के बाद और भी तिनका लेने लिए और जाना चाहती है तो तुरह स से उड़ना चाहती है और अपने च्टा करका एक तूटे खरोश करके है और उनसे अपना घोस ला वो बनाती है आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा जब बहुत बारिश होती है या आंधी तुफान आता है तो चिडिया के घोंसले हमेशा तूट जाते हैं नेस्ट जिसको हम बोलते हैं या जहां पर चिडिया रहती है जहां चिडिया अपने बच्चों को पैदा भी कर वो कभी भी तिन के इकठा करना कभी भी बंद नहीं करती वो हमेशा मुश्किल परस्थिती में भी तिन का तिन का इकठा करके लाती है फिर से अपना घर बनाती है और अपने कारिये को निरंतरूप से करती हैं तो इसी परकार से यहां पर लेखी का हमें समझाना चाहती है करना चाहिए उस समय में हमें निराश नहीं होना चाहिए अगली पंक्योकार्थ देख लेते हैं और अभी भी जरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक अभी भी भीड है स्टेशन पर अभी भी एक रेल गारी जाती है गंतव्वे तक यहाँ पर क्या कहते हैं अभी भी जरती जरती मतलब गिरना पती तो आप समझी गए होगे पेड़ों की जो पतियां होती है लीफ जिनको बोला जाता है कि अभी भी पेड़ों से क्या है पतियां गिर रही है लेकिन उन पतियों को गिरने से रोकने के लिए भी एक हाथ मतलब कोई ने कोई बैठा है अर्थात आपको motivate करते हैं वो हमेशा आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं कि आपको आगे जाना है, आपको अपने जीवन में बहुत कुछ करना है तो इसलिए इन छोटी छोटी बातों से आपको निराश नहीं होना है तो यहाँ पर जिस परकार से पेडों से पतियां गिरती हैं उन्हें थामने को मतलब पतियों को रोकने के लिए कोई न कोई हमेशा होता है यानि पेडों से पतियां गिर जाती है लेकिन फिर से कोई पेड उगाने वाला व्यक्ति हमारे यहां पर धर्ती पर फिर से कोई न कोई पैदा हो जाता है फिर से प पर पतिया आती है तो जिस परकार से पेड़ अपने कार्य नहीं छोड़ते उसी परकार से हमें भी अपने लक्षे को कभी नहीं भूलना चाहिए अभी भी भीड है स्टेशन पर अभी एक रेल गाड़ी जाती है गंतववे तक गंतववे मतलब जो मंजिल होती है जिस परकार रेल गाड़ी आप लोगों ने ट्रेंस में बहुत बार अपने टिकेट बुक करवाई होगी एक स्थान से जब आपको दूसरे स्थान पर पहुँचना होता है तो आपको कौन पहुचाती है रेल गाड़ी यापको ट्रें पहुचाने का कारिये करती है और आपने देखा होग परतिक्षा परतिक्षा होता है यहां पर इंतजार ठीक है आप लोगों को याद रखना है यह परतिक्षा करत क्या होगा इंतजार होगा कि जिस परकार जो है रेल गाड़ी व्यक्ति को एक सान से दूसरे स्थान पर गंतव है मतलब जहां उसको जाना रहता है वहां तक पहु लेकिन कोई ने कोई हमेशा आपके साथ खड़ा हुआ मिलता है अगली पंक्तियों का अर्थ देख लेते हैं जहां कोई कर रहा होगा परतिक्षा अभी भी कहता है कोई किसी को जल्दी आजाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया है बच्चों आप लोगों ने देखा हो होते हैं या जोब पर होते हैं माना कि माता भी जोब पर होती है और आप स्कूल में होते हैं लेकिन जैसे ही शाम होने लगती है सूरज डूबने का मतलब जैसे ही शाम होने लगती है चार पांच बजने लगते हैं तो हमारे सारे परिवार के जितने भी मेंबर होते हैं धीर आजाओ कि अब सूरस डूबने का वक्त हो गया है कि कोई व्यक्ति आपके घर में आपका इंतजार करने वाला अभी भी कोई है जो यह कह रहा है कि सूरस डूबने से यानि कि अंधेरा उने से पहले पहले आप वापिस घर पे आजाओ उसी परकार से बच्चो आपकी मंजिल आपका इंतजार कर रही है कि जब आप पड़ लिकर बड़े होंगे तो आपका जो सपने हैं जो ड्रीम्स हैं वो आपका हमेशा इंतजार करते हैं आपको उन ड्रीम्स को पूरा करने के लिए आपको एक रास्ता तै करना पड़ेगा जो आपके सीवा कोई और कर ही नहीं सक तो वो मंजिल हमेज़ा आपका इंतजार करती है बच्चों तो यहां पर कव्यत्री जी यही समझाना चाहती है अभी कहा जाता है उस कता का आखरी हिस्ता जो बुड़ी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को अभी क्या है आप लोगों ने देखा होगा कि आप अपने नाना नानी के घर जाते होंगे जब आप छोटे होंगे बहुत छोटे होंगे जब आप फस्ट यह सेकंड क्लास में होंगे तो देखा होगा आपने या तो आपकी मातजी या आपकी दादी या फिर आपकी नानी इन में से कोई नो कोई या आपको कोई नो को कि उस कथा का आखरी हिस्सा कथा यहां पर किसको कहा गया है बुड़ी नानी की या बुड़ी दादी की कहानी को कहा होगा कि आखरी हिस्सा भले ही उनकी कहानिया आज भी खतम नहीं हुई हैं वो दादी वो बुड़ी नानी आज भी कहानिया सुनाने के लिए बैठी हुई है यानि कि उनकी कहानिया कभी खतम नहीं हो सकती वो अपने बच्चों को रिजाने के लिए हमेशा कोई नहीं कहानी लेकर आजाती है दुनिया के तमाम बच्चों को ठीक है तमाम मतलब बहुत सारे बच्चों को जो नानी होती है या जो दादी होती है कहानिया कभी भी समाप्त नहीं होती तो जब बुड़ी नानी या दादी की कहानिया कभी समाप्त नहीं हो सकती तो हमारे लक्षे कैसे समाप्त हो सकते हैं हमें अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए हमें भी निरंतर प्रयास करना होगा आगे बढ़ते हैं अभी आती है एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से लाएगी बचे हुए लोगों की खबर नहीं यह सबसे कठीन समय नहीं है अभी आती है एक बस यहाँ पर एक बस कवित्री दुआरा किया जारा है जैसे आप लोगोंने कलपना चावला का नाम सुना होगा जब कलपना चावला जो है गई थी चान पर मतलब की कुछ अपने नासा के दुआरा जब उनको भेजा गया था कलपना चावला अपने भारतिये विज्ञानिक रही है बहुती प्रसिद तो पूरा पूरी दुनिया ये आस लगा कर बैठी हुई थी कि जब वो वापिस आएंगी कलपना चावला तो बहुत सारी चीजों के बारे में अंतरिक्ष की हमें ज्यान करवाएंगी तो आपने देखा होगा लेकिन होता क्या है कि उनका जो जिस साधन से वो वापिस आ रही थी वो रास्ते में ही बिल्कुल जल गया था विनाश हो गया था उसका तो वो जिन्दा अपनी धर्ती पर वापिस नहीं आ पही थी और वो जो है वीरगती को प्राप्थ हो गई थी लेकिन आप लोगों ने देखा होगा उनके बाद भी बहुत लोग अंत्रिक्ष में गए हैं और उन्होंने उस कारिये को पूरा किया है जो कलपना चावला अधूरा छोड़ गई थी वो चांद पर जो हैं पाने की खोज के संदर्म में गई थी लेकिन वो उस कारिये को नहीं पूरा कर पाई यहां पर कव्यत्री क्या कह रही है अभी आती है एक बस अंत्रिक्ष के पार की दुनिया में मतलब यहां पर एक ऐसी बस का वर्णन कर रही है कवियत्री जो कि अंत्रिक्ष के मतलब कि जो अंत्रिक्ष में कुछ लोग जाते हैं एक ऐसी बस बनाई जारी है विज्ञानिकों के द्वारा हम उनकों बस तो नहीं कर सकते लेकिन वो बस की तरह ही है जैसे आप लोगों ने देखा होगा बस की तरह ही होते हैं उसमें क्या होती है और विज्ञानिकों के लिए खाने के लिए फूड होता है और और जो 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 अंत्रिक्ष में नहीं हो सकता या वहां से नहीं लिया जा सकता सारी सुविधाएं उस बस में या उस प्लेन में परवाइड करवाई जात आसमान में भी भाईय मंदल हो गए वायू मंदल हो गए इन सारी चीजों के बारे में जब जो है घ्यान प्रप्ट करकर लाते हैं तो प्लेन में बहुत सारे वेग्यानिक जाते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि लाएगी बचे हुए लोगों की खबर यहां पर कवियत्री ने बोला कि बचे हुए लोगों की खबर इसका मतलब उस प्लेन में कुछ ही लोग बचे हैं सबी लोग नहीं बच पाए अर्थात क्या कह रही है कि जैसे कभी कभी क्या होता है जब प्लेन वापिस आ रहा होता है तो वो रा या पर दर्ती पर जो लोग हैं वो कभी भी निराश नहीं होतें, कभी भी ये नहीं सोचतें कि अब इस काम को हम नहीं कर पाएंगे, बलकि क्या सोचतें हैं, जो बाकी के लोग हैं, जो प्लेन में बाकी के लोग हैं, वो तो बचे हुए होंगे, उनकी तो जिंदगी अभी न बर्मांड में हैं ठीक है जो इस बर्मांड में क्या क्या हो रहा है बर्मांड कैसा है वहां पर पानी है कि नहीं जीवन जीने योग वहां पर प्रस्थितियां है कि नहीं तो वहां उनकी खबर कौन देगा जो प्लेन में बाकी के विग्याने के बच गए हैं नहीं यह सबसे क प्रश्थितियां हो गई थी कि सभी ने उनसे बाचित करना बंद कर दिया था और वो केवल अपने घर में ही कैद हो गए थे उस समय उन्होंने बहुत सारी चीजों का जैसे उन्हों ग्रेविटी फोर्स बोला था उन्होंने अपने सामने एक सेव गिरते हुए देखा था और फिर उसको सोचा था कि ये सेव केवल धरती पर वापिस क्यों आया केवल जमी अपने जीवन में बहुत ज्यादा वैस्त थे जब वो जीवन में अकेले हुए जब वो अपने घर में कैद हो गए उनके कोई बाचित करने वाला नहीं रहा तब उनके नई नई विग्यानिक खोजे निकल कर आई तो प्रिये विद्यारतियों आप लोग भी लोकडाउन के समय को जादा से जादा सदूपयोग करें अपने कोशलता अपने टैलेंट को ये दिखाने का सबसे जादा समय है आप नई नई चीजे करें और अपने जीवन में कभी भी निराश ना हो आगे बढ़ते रहें मिलते हम नेक्स वीडियो में आशा करती हूँ कि आप लोगों क कर दें वीडियो को शेयर कर दें चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं जो है व्याकरन खंड भी एक अलग से कौशिश करूंगे आप लोगों के लिए लेकर आओं मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में जैहींद वंदे मा रपजो करो साभ का वीडियो नेक्स्ट